Hi everyone, we have come a long way. नौ चैप्टर हमने ख़त्म कर दिया है, दसवें की ओर है, ग्यारहवा बाकी है जो कि आखिरी होगा। हमने कई सारे काम किए हैं, हमने राज्य बनाए हैं, राजा बनाए हैं, आर्मीज़ बनाई हैं, शहर बसाया है, गांव बसाए हैं। पर आपको पता है कि हम याद क्यों करते हैं उन सब चीज़ों को? हम उन सब चीज़ों को इसलिए याद करते हैं क्योंकि वो खूबसूरत थी, उनमें उनका कला था, उनमें उनका मेहनत था, और उस कला और मेहनत को आज हम पढ़ने वाले हैं। तो हम चालू करते हैं, लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, आप ध्यान से सुनना। और इसमें एक कमाल की कहानी भी है जो मैं आपको अंत में सुनाऊंगा। Marutasamy and the iron pillar. Marutasamy एक छोटा सा बच्चा है जिसके पाँव में चोट लगा होता है, जिसके वजह से वो व्हील चेयर पे बैठा होता है। उसका भाई उसे ज़ोर से घुमाते हुए डस्ट से भरा रोड में ले जाता है, जहाँ पे कुतुब मीनार होता है। हालांकि वो एक कठिन समय होता है क्योंकि व्हील चेयर पे और ऐसे रोड पे चलना इट्स अ डिफ़िकल्ट थिंग, पर वो उस क्षण को जब वो कुतुब मीनार देखता है, उस क्षण को वो कभी भुला नहीं सकता क्योंकि वो इतना खूबसूरत था। यही तो, यही तो खास बात है भारतीय कला की, भारतीय संस्कृति की। और भारत में कितने भी लोग आए हों, कितने भी लोगों ने इन्वेजन किया हो, पर उनके आर्ट और आर्किटेक्चर से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता क्योंकि वो खूबसूरत है, ये तो मानना ही पड़ेगा। The iron pillar, iron pillar at Mehrauli Delhi, ये है आयरन पिलर, ठीक है। फोटोज़ तो यहाँ पे मिलता ही है, ये एक और दिखाता हूँ। ये है दिल्ली में जो है मेहरौली का ये आर्किटेक्चरल साइट जो है, archaeological site, say that is an example, is an remarkable example of the skill of the Indian craft person. भारतीय क्राफ्ट पर्सन्स ने इतने खूबसूरत Buildings बनाए हैं, इतने खूबसूरत पिलर्स बनाए हैं जो कि देखने लायक है। वो आयरन का बना है पूरा का पूरा, जो कि 7.2 मीटर हाइट का है और उसका वेट करीबन 3 टन के बराबर है। ये करीबन 1500 साल पहले बना था। हम डेट इसलिए जानते हैं क्योंकि उस पिलर में इंस्क्रिप्शन लिखा गया है और उसमें राजा का नाम भी दिया गया है जिसका नाम है चंद्र, जो कि प्रॉबेबली गुप्ता डायनेस्टी को बिलोंग करते होंगे, शायद Chandragupta one. What is amazing is the fact that the pillar has not rusted through the centuries. आजकल तो हम लोग लोहा लगाते हैं, बारिश होता है, उसमें जंग लग जाता है, पर इसमें कमाल का बात यह है कि 1500 साल हो गए इस बात को हुए, इस घटना को हुए, पर ये आज भी वैसा का वैसा ही है। Why is it because? It is because of the metallurgical development of that time. Metallurgical development कहने का मतलब उनको पता था कि आयरन कैसे यूज़ होता है, आयरन कितने प्रकार का होता है, ठीक है, इसीलिए वो आज ऐसा बना पाए हैं जो कि 1500 साल हो गया पर रस्ट आज तक लगा नहीं। उन्होंने ब्रोंज एज में ब्रोंज का भी खोज किया। ब्रोंज कोई नेचुरल मटेरियल नहीं है जो डायरेक्टली अर्थ से फाउंड होता है। Bronze is made by using copper and tin, ठीक है।
Buildings in bricks and stone. The skills of our craft persons are also apparent in the buildings that have survived. ना ही सिर्फ आयरन पिलर्स में बट ब्रिक्स और स्टोन से बना जो Buildings है वो भी देखने योग्य है। जैसे कि स्तूपा हो गया। स्तूपा का मतलब होता है एक माउंड। माउंड का मतलब कहने का क्या होता है कि एक ब्रिक्स का बना या स्टोन्स का बना एक गुंबज टाइप का, अ डोम टाइप का। While there are several kind of stupas, round and tall, big and small, these have certain common features. हालाँकि जो स्तूपाज होते हैं वो अलग-अलग टाइप के होते हैं, कुछ राउंड होते हैं, कुछ टॉल होते हैं, पर यहाँ जो स्तूपा का बात किया गया है वो थोड़ा सा सिमिलर फीचर्स साथ में रखता है। मतलब कि जब अशोका बने थे राजा, तब अशोका ने करीबन चौरासी हज़ार स्तूप का निर्माण कराया था, ठीक है। और उसमें एक कमाल का चीज़ है, एक कॉमन फीचर ये है कि उसके बीच में एक छोटा सा बॉक्स रखा होता है और उसमें रिमेन्स होता है अलग-अलग, किसी का दांत या हड्डी या राख, ठीक है। हो सकता है कि ये बुद्ध भगवान का हो या फिर उनके फॉलोअर्स का हो, ठीक है। और उस बॉक्स को रेलिक कास्केट भी कहते हैं। रेलिक कास्केट कहने का मतलब है एक ओल्ड बॉक्स, एक पुराना बॉक्स जो कि मिट्टी से जमा हुआ है, मतलब उसके ऊपर पूरा मिट्टी लगा हुआ है। लेटर बाद में अशोक के बाद जितने भी एम्पायर्स आए, जैसे पुष्यमित्र आए, पुष्यमित्र ने जितने भी स्तूपास थे वो सबको रेनोवेट कराया। बिना रेनोवेट कराए it won't look the same, right. ये है the great stupa at Sanchi, Madhya Pradesh. Sanchi stupa बहुत ही फेमस है। ये है सांची स्तूपा जो कि मध्य प्रदेश में लाई करता है और ये यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी आता है। And then the dome-like structure was sometimes covered with carved stone slabs. Often a path known as the Pradakshin Path was laid around the stuff, stupa. एक मैं स्ट्रक्चर आपको दिखाऊँगा, प्रदक्षिण। ये जो है, ये होता है स्तूपा का एक स्ट्रक्चर है, ठीक है। इस स्ट्रक्चर में क्या होता है कि बीच में ये जो गर्भगृह है, जहाँ पे भगवान का, अ, जो मूर्ति है वो रखा जाता है या फिर स्टोन कार्व करके मूर्ति जो बनाया जाता है, उसके सामने में जो होता है, जो सबसे फ्रंट में होता है छह नंबर पे, ये होता है प्रदक्षिण पथ, जहाँ से हम लोग अंदर जाते हैं, ठीक है। इसमें अलग-अलग चीज़ है, जैसे पहले नंबर पे अर्ध मंडप, अर्ध मंडप, फिर मंडप, मंडप वहाँ पे जहाँ पे लोग आरती करते हैं, तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है जेन्युइन स्तूपास का, ठीक है। This was surrounded with railings. Entrance of the path was through gateways and devotees walked into the stupa in a clockwise direction. जैसे आज हम लोग मंदिर का, अ, चक्कर लगाते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वैसे ही उस टाइम पे लोग वो स्तूपा का चर्चा, अ, चक्कर लगाते थे in clockwise direction. Both railings and gateways were often decorated with sculpture. जो गेटवे और रेलिंग्स है वो, अ, अलग-अलग स्ट्रक्चर से, बहुत सारे स्कल्पचर से डेकोरेटेड था।
ठीक है। Find Amravati on map 787. This was a place where a magnificent stupa once existed. Amravati देख लेते हैं। अमरावती जो है ये आंध्र प्रदेश के रीजन में है। आज भी अमरावती बहुत फेमस है क्योंकि वहाँ पे शायद इंडिया का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है। ठीक है, उसके बारे में आप पढ़ लेना। अमरावती एक फेमस जगह है। ठीक है, वहाँ पे एक सुंदर सा स्तूपा है जो कि करीबन 2000 साल पहले बनाया गया था। Some of these were very elaborately decorated with sculptures and painted walls. अगर आप ध्यान से देखोगे ना वहाँ पे, अगर आप जाओगे कभी तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे इतना खूबसूरत कार्विंग्स है ना, जो जो वुड या फिर आर्टिफिशियल जो केव्स का बना हुआ है, जो स्टोन्स का बना हुआ है, उसको कार्व करके उसमें सुंदर चित्र बनाए गए। जैसे इस चित्र में आप देख पा रहे हो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, कुछ हाथियाँ हैं। तो ये एक छोटे से स्टोन के ऊपर बनाना इट्स अ डिफिकल्ट टास्क, और उस टाइम पे लोगों ने बनाया है। ये खूबसूरती है उस टाइम के क्राफ्ट्समैन का, उनका कला है। Some of the earliest Hindu temples were also built at the time. बहुत पुराने हिंदू टेम्पल भी उस समय के बनाए गए हैं, जैसे कि विष्णु, शिव और दुर्गा वहाँ पे पूजे जाते थे। ठीक है। An early temple in the Bhitargaon, Uttar Pradesh, this was built about 1500 साल पहले and was made of baked brick and stone. ये वाला जो है ये पंद्रह सौ साल पहले भीतरगांव में बनाया गया था उत्तर प्रदेश में। और ये राइट में जो है ये मोनोलिथिक टेम्पल है महाबलीपुरम का। तो हमारा जो टेम्पल्स है वो बहुत पुराना है। वो most important part of the temple was the room known as the Garbhagriha, where the image of the chief deity was placed. जैसा कि मैंने यहाँ पिक्चर में आपको दिखाया, ये जो है गर्भगृह, प्रदक्षिण पथ के आगे जो है अंदर में जहाँ से भगवान की मूर्ति लगाई जाती है उसको बोलते हैं गर्भगृह। इस जगह पे भगवान लेटते हैं या फिर रहते हैं। It was here that priest perform religious rituals and devotees offered worship to the deity. यही वो जगह है जहाँ पे जो पंडित है वो धार्मिक रिचुअल अपनाते हैं, रिचुअल करते हैं और डिवोटीज आते हैं और पूजा करते हैं। Often the Bhitargaon tower known as the Shikhar was built on top of the Garbhagriha. जो भीतर गांव जो आपने देखा वहाँ पे एक टावर बनाया गया है, मतलब जिसको शिखर भी कहते हैं, वो गर्भगृह के ऊपर बनाया गया है ताकि वो मार्क हो सके, ताकि बताया जा सके कि ये एक शुद्ध जगह है। Building shikhars required careful planning. Most temples also had a space known as the mandap. शिखर जो है वो बहुत ही केयरफुल प्लानिंग से बनाया जाता था। Basically this is for as we say कि इतने सारे जगहों में a place has to be at the height, मतलब कि हम उसको इतना इज्जत दे रहे हैं कि उसको उतना हाइट का होना ही चाहिए। आप अगर देखोगे तो बहुत सारे मंदिर, मंदिर को uh, ऐसे कोनिकल शेप, उल्टा कोनिकल शेप दिया जाता है ताकि वो हाइट पे हो। ठीक है, वो दिखाता है कि ये एक सेक्रेड प्लेस है, दूर से ही लोगों को पता चल जाता है कि यहाँ पे शुद्ध काम होता है। ठीक है, और कई सारे टेम्पल्स में मंडप होते हैं, बहुत सारे में। मंडप का मतलब ये है कि वहाँ पे लोग आकर के असेंबल होंगे, आकर के वहाँ पे आरती करेंगे। Find Mahabalipuram and Aihole on the map seven. Map seven ये राज्य, ये चैप्टर नाइन का पार्ट है। यहाँ पे महाबलीपुरम इस जगह पे है, ये तमिलनाडु का पार्ट है, और Aihole is in Maharashtra.
तो some of the finest stone temples were built in this towns. कुछ बहुत ही खूबसूरत और कमाल के टेम्पल्स यहाँ पे बनाए गए थे। कुछ टेम्पल्स यहाँ पे दिखाए गए हैं, दर्शाए गए हैं, जैसे कि ये हो गया, ये तो ब्लैक एंड वाइट है, पर आप कभी जाओगे या फिर यूट्यूब पे आप देखना कि बहुत खूबसूरत टाइप का टेम्पल्स है भारत में, एक से एक। बृहदेश्वरा हो गया या फिर आप उज्जैन में जाओगे तो कमाल के टेम्पल्स हैं। इतना खूबसूरत कार्विंग्स आप कहीं नहीं देखोगे। सांची स्तूपा हो गया, एलोरा हो गया, अजंता हो गया, एक से एक है। तो अब हम ये जानना चाहते हैं कि स्तूपास बने कैसे हैं और मंदिर कैसे बने हैं। तो अलग-अलग स्टेजेस होते हैं स्तूप बनाने का या फिर मंदिर बनाने का। जैसे कि सबसे पहले तो पैसे का ज़रूरत होता है, क्योंकि मंदिर बनाना इज़ नॉट अ दाल भात का कोर्ट। इतना बड़ा सा केव है, उसको तोड़ करके काट करके खूबसूरत सा स्ट्रक्चर बनाना, that will be a difficult task. इसलिए राजा रानी जो होते थे उस टाइम के, वो लोग पैसा देते थे। सबसे पहले एक अच्छे क्वालिटी का स्टोन फाउंड किया जाता था, कहाँ से? खदान से। और उसके बाद फिर उसको उस जगह पे ले जाया जाता था जहाँ पे नया बिल्डिंग बनना है, मतलब टेंपल बनना है या स्तूप बनना है। यहाँ पे this rough blocks of stone had to be shaped. जो स्टोन लेकर के आए हैं उसको सेव करना पड़ता था, मतलब सेप देना पड़ता था, उसको कार्व करना पड़ता था पिलर्स बनाने के लिए, पैनल्स बनाने के लिए। वो तो सिविल इंजीनियरिंग का पार्ट आ गया, पर ऐसा कुछ है, ठीक है। और उनको पर्टिकुलर प्लेस पे रखना होता था, और बिना जेसीबी के it would have been a difficult task for all of them. ये एक जैन मॉनेस्ट्री है उड़ीसा में, जो कि दो स्टोरी बिल्डिंग है, जिसको कार्व किया गया एक रॉक सरफेस से, ठीक है। ये सब रॉक्स पे है, कोई भी मॉडर्न मशीनरी का इस्तेमाल नहीं किया गया है, क्योंकि, क्योंकि ये बहुत पुराना बनाया गया है, ठीक है। Kings and queens probably spent money from their treasury to pay the craftsperson who worked to build these splendid structures. इतना खूबसूरत स्ट्रक्चर को बनाने के लिए राजा और रानी बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते थे अपने खोज, खजाना से, ठीक है। हालांकि स्तूप बनाने के लिए बहुत सारे लोग जो है, बहुत सारे डिवोटीज भी गिफ्ट्स प्रोवाइड करते थे ताकि वो लोग Buildings को डेकोरेट कर सके अलग-अलग चीज़ों से। जैसे कि यहाँ पे आप एक फिगर देख रहे होंगे, यहाँ पे कुछ लोग हैं जो आइवरी लेकर के रहे हैं, तो वो लोग जो है वो एलिफेंट के टस्क, मतलब कि एलिफेंट का जो दांत रहता है उसको, उसको काट करके या फिर चुरा करके लेकर के आते थे वो लोग लगाने के लिए, उसको खूबसूरत बनाने के लिए उस टेम्पल को या फिर उस स्तूप को। Among the others who paid for decorations were सिर्फ राजा रानी ही नहीं, उसके अलावा merchants, farmers, garland makers, perfumers, smiths और हज़ारों लोग जो है वो अलग-अलग तरीके से एज इन कंट्रीब्यूट करते थे, ठीक है। और, अ, ये हमको कहाँ से पता चलता है? तो ये इंस्क्रिप्शन से पता चलता है। उस पिलर्स में उन लोगों के नाम लिखे हुए हैं, बस इतना ही हम जान सकते हैं उनके बारे में। तो आपको अगर कभी भी मौका मिले ऐसे जगह को देखने का, ऐसे जगह को देखने का जहाँ पे हज़ारों लोगों की मेहनत लगी हुई है, हज़ारों लोगों ने अपना हाथ बटाया है, तो आप ज़रूर जाना देखने को। ये एक अजंता का एक फिगर है, ठीक है। तो, अ, ये शायद बुद्ध भगवान को दर्शाता है, पर आप देखना जा करके अजंता केव्स देखना। अजंता जो है वो महाराष्ट्र में है अभी फ़िलहाल।
This is a place where the several caves were hollowed out of the hills over centuries. तो हज़ारों सालों से, सौ सालों से केव्स को कार्व कर करके, ठीक है, हिल्स को कार्व कर करके एक खूबसूरत स्ट्रक्चर्स बनाया गया है। Most of this were monasteries for Buddhist monks. अब वहाँ पे बुद्ध के बहुत सारे स्कल्पचर्स बने हुए हैं, Paintings लगे हुए हैं बहुत सारे टाइप के। अब अजंता का आप पूरा का पूरा पिक्चर्स देखना, एक से एक है, एकदम इतना बड़ा सा यार, कैसे कार्व कर लेता है। उस टाइम पे तो सीढ़ी भी नहीं हुआ करता होगा। Most of this paintings were done in the light of torches and the colours which are vivid even after 1500 साल। ठीक है, लाइट ऑफ टॉर्चेस, अब इसमें क्या है वो तो नहीं पता कि वहाँ पे वो लोग लाइट शायद जुगनू का इस्तेमाल करते होंगे, क्योंकि उस टाइम पे तो लाइट हुआ नहीं करता था, पर 1500 साल पहले शायद मशाल का इस्तेमाल करते थे। हम्म, मशाल का इस्तेमाल करके वो लोग, अ, उस गुफा में घुस करके उसको कार्व करके बनाते थे। और ये सब 1500 साल पुराना बात है, जो कि आज भी वैसा का वैसा ही पड़ा हुआ है। ठीक है, हालांकि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बहुत सारा काम किया है उसको संजो करके रखने को, पर हाँ किया है। और बहुत सारे तो ऐसे जो प्लांट्स और मिनरल्स का इस्तेमाल करके बनाए गए हैं। The artist who created this splendid works of art remains unknown. अभी तक नहीं पता चला कि कौन से आर्टिस्ट ने बनाया, क्योंकि एक आदमी ने तो नहीं बनाया होगा। इट्स हो भी सकता है Dasharath Manjhi, who knows. The world of books, हमने बहुत पढ़ा स्तूपास के बारे में, टेम्पल्स के बारे में, अब हम थोड़ी किताबों के बारे में जानेंगे। एक बहुत फेमस तमिल एपिक है जिसका नाम है सेलापद्दिकरम, जिसको लिखा है इलांगो ने। ठीक है, ये स्टोरी मैं यहाँ पे ऐसे नहीं पढ़ता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या था। कोवालन नाम का एक मर्चेंट रहता है, ठीक है, उसके पास पैसा रहता है काफ़ी, जो कि पुहार में रहता है। तो वो उसका शादी होता है एक लड़की से जिसका नाम होता है कन्नगी। कन्नगी के पिता भी रफ-, रईस बिजनेसमैन होते हैं। तो कोवालन और कन्नगी का शादी होता है। अब कोवालन एक रोज़ जाता है, अ, कोर्ट में, वहाँ पे वो वहाँ की नर्तकी माधवी को देखता है। माधवी को देख करके उसका लार टपकने लगता है। अब वो कोवालन जो है वो माधवी के साथ रहने लगता है, काफ़ी साल तक रहता है, मतलब कि करीबन 3 साल तक माधवी के साथ रहता है अपनी बीवी कन्नगी को छोड़ करके। पर 3 साल के बाद जब कोवालन के पैसे ख़त्म हो जाते हैं तो वो अपने आप को गरीब और कमज़ोर समझता है और वो उसको छोड़ करके, माधवी को छोड़ करके कन्नगी के पास आने, आना चाहता है, आ जाता है। माधवी आती है उसके पीछे पीछे और वो कहती है कि मेरे पास कई पैसा है, बहुत सारा पैसा है, तुम आ जाओ मेरे पास। पर कोवालन अब माधवी के साथ नहीं रहना चाहता है, बेकार आदमी था, ठीक है, पर इसका कर्मा मिलेगा उसको। तो फिर माधवी जो है वो ठीक है, वो समझ जाती है और वो एक बुद्धिस्ट मॉन्क का ज़िंदगी जीने चली जाती है। अब क्योंकि कोवालन के पास कोई पैसा नहीं है और कन्नगी उसको वापस अपना ली है, तो कोवालन और कन्नगी चले जाते हैं मदुरई एक नया बिजनेस चालू करने के लिए। पर कोवालन के पास तो पैसा होता ही नहीं है। तो क्या होता है कि रत्नों से जड़ा हुआ एक पायल वो कन्नगी कोवालन को देती है कि तुम इसको बेच दो और नया बिजनेस चालू करो। तो कोवालन जाता है सोनार के पास बेचने के लिए, पर उसी वक्त क्या होता है कि मदुरई की जो रानी है उसका भी पायल चोरी हो चुका होता है, एक पायल। तो वो ढूंढ रहे होते हैं किसी एक व्यक्ति को जिसने चुराया होता है। तो सोनार को लगता है कि इसने चुराया होगा। राजा जो है, जब वो राजा को बताते हैं कि आ, सोनार जो है वो बताता है कि एक आदमी आया था ये बेचने को, तो वो हो सकता है कि वो उसी का हो। तो राजा ने बोला कि अगर उसी का हो, अगर वो रानी का चुराया हुआ पायल है तो उसको उसी वक्त मृत्युदंड दे, दे, दे देना। कोतवाल को भेजता है और वो देखता है कि पायल है तो वो मृत्युदंड दे देता है कोवालन। ये है कर्मा, उसने धोखा दिया पहले, अब इसको मौत मिला। कोवालन मर गया। अब कन्नगी इतना गुस्सा हुई, जब कन्नगी को पता चला तो वो पहुंच गई वहां पे राज दरबार में, और वो राजा को बोली, राजा को श्राप दी कि तुम जो है जस्टिस जस्टिस कहते हो और मेरे पति के साथ तुमने इनजस्टिस किया, तुमने मेरे पति को बिना सच जाने मार दिया। वो पायल निकाल करके दिखाती है, मूर्ख, ये पायल जो है वो मेरा था, तुम्हारी पत्नी का नहीं, मैच करके देख लो। तो पता चलता है कि रानी का जो था उसमें मोती जड़ा हुआ था और, और जो कन्नगी का था वो रत्नों का था। तभी कन्नगी जो है उसी वक्त श्राप देती है कि, और उसी वक्त क्या होता है कि राजा जो है सुसाइड कर लेता है, क्योंकि राजा जो है जस्टिस प्रिय थे लेकिन उससे इनजस्टिस हो चुका होता है, तो राजा जो है सुसाइड कर लेता है, राजा मर जाता है। और कन्नगी अपने पायल को ज़मीन में ज़ोर से पटक करके श्राप देती है कि इसी वक्त ब्राह्मण, महिला और पतिव्रता को छोड़ करके पूरा का पूरा मदुरई शहर जल के राख हो जाएगा। और हो जाता है, पूरा मदुरई जल के राख हो जाता है। तो आज जो है कन्नगी को ऐसे माता पार्वती करके हम लोग पूछते हैं साउथ में, ठीक है। अब आगे का कहानी पढ़ेंगे जो भी है, इसमें कुछ कुछ दिया हुआ है, वही उसी चीज़ के बारे में लिखा हुआ है। Another Tamil epic Manimekalai was composed by Sathanar around 1400 साल पहले। ये मणिमेकलाई जो है ये कोवालन और अ, माधवी की बेटी के ऊपर है, ठीक है, कोवालन और माधवी की बेटी के ऊपर का स्टोरी है। This beautiful composition were lost to scholars for many centuries till the, their manuscripts were rediscovered about 100 years ago. हालांकि ये खो चुका था पर 100 साल पहले पता चला स्टोरी के बारे में। Other writers such as Kalidas wrote in Sanskrit. Kalidas ने भी लिखा था एक कमाल का चीज़ जिसका नाम है मेघदत्त। कालिदास का ये पोएट्री है मेघदत्त, सभी ने सुना होगा। और कालिदास जो है वो लवर ऑफ नेचर माने जाते थे, ठीक है, वो पूरा नेचर के ऊपर बहुत खूबसूरत कविताएं लिखते थे। Reading, recording and preserving old stories. तो कैसे हम लोग स्टोर, स्टोरीज़ को, पुराने स्टोरीज़ को प्रिजर्व करके रखते थे। तो एक था पुराण, वेद पुराण नाम सुना है? पुराण, पुराण का मतलब होता है ओल्ड, पुराना।
ठीक है, पुराण में स्टोरीज है विष्णु का, शिव का, दुर्गा पार्वती का, मतलब हिंदू गॉड गॉडेस का। वो लोग ये भी डिटेल्स लिखते हैं पुराण में कि कैसे भगवान को पूजा जाता था। इसके अलावा राजा कैसे देश को चलाते थे उन सब के बारे में भी लिखा हुआ है। The Purans were written in simple Sanskrit. Purans Sanskrit में लिखा हुआ है and they were meant to be heard by everybody. और वो जो है सबके लिए था, मतलब सब लोग उसको सुन सकता था। जैसे दो संस्कृत एपिक है, महाभारत और रामायण। सभी ने सुना होगा महाभारत और रामायण के बारे में, बहुत पॉपुलर एपिक्स है जो हमने सुना है। Mahabharata is about Kauravas and the Pandavas. I know everyone has got that story, but story का भी और, ठीक है, कौरव और पांडव का स्टोरी सबको ही जानता है, नहीं जानता है तो फिर स्टार प्लस का महाभारत है कि कमाल का है, देख लेना। अ, किस बारे में ये भी आपको पता है, ठीक है। और ये लिखा गया था वेद व्यास के द्वारा। Bhagavad Gita about which you learn in chapter 8 was also included in Mahabharata. और रामायण, रामायण के बारे में भी सभी जानते कि राम कहाँ के राजा थे। अभी तो रामलला का जन्मभूमि पे बन रहा है अयोध्या मंदिर। Story told by ordinary people, ordinary लोग भी कहानियाँ कहते थे। जैसे पुराण में कई सारी स्टोरीज है जो कि पंडित जैसे वेद व्यास और, अ, तुलसीदास के द्वारा लिखा गया बहुत सारा चीज़ है। वैसे ही स्टोरीज जो है ऑर्डिनरी पीपल के द्वारा भी लिखा गया है, जैसे कि आर्य सुर ने लिखा था जातक के बारे में। अ, जातक में जनरली, अ, गौतम बुद्ध का पुराने लाइफ के बारे में लिखा हुआ है। विष्णु शर्मा का पंचतंत्र स्टोरीज वो भी बहुत फेमस है। तो यहाँ पे एक story about the money king, so we are not going to talk about the story, ये स्टोरी पूछेगा नहीं कहीं पे, पर ठीक है बाद में कभी। साइंस के बारे में भी बहुत सारा चीज़ है, जैसे आर्यभट्ट ने एक किताब लिखा था आर्यभट्टियम करके। आर्यभट्ट के बारे में तो आपको पता होगा, जिसने ज़ीरो का खोज किया था। और साथ ही साथ आर्यभट्ट ने ये भी बताया था कि जो अर्थ में दिन और रात होता है वो इस वजह से नहीं होता है कि कोई एक्सटर्नल सोर्स और पावर आ रहा है, बस इसलिए वजह, इस वजह से होता था क्योंकि अर्थ जो है वो घूम रहा है अपने एक्सिस पे, ठीक है ना, जिसके कई सालों के बाद कॉपरनिकस ने बताया। उससे पहले गैलीलियो ने भी बताया था, लेकिन उसके बाद किसी ने सुनी नहीं। He also found a way to calculating the circumference of the circle, which is nearly the accurate formula of, uh, we use today. उन्होंने ये भी बताया कि circumference of the circle या फिर perimeter of the circle कैसे बताते हैं। इसका मतलब ये है कि उन्होंने पाई का खोज करा था आर्यभट्ट ने, ठीक है। फिर, अ, वराह मिहिरा, ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य, इन्हों, इनके भी बहुत सारे योगदान हैं, इनके भी बहुत सारे सोच है। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन के बारे में भास्कर, ब्रह्मगुप्त ने बहुत कुछ लिख करके गए थे। उसके बाद भास्कराचार्य ने भी उसके ऊपर बहुत सारे शोध किए, बहुत सारे मैथमेटिकल कैलकुलेशन निकाले जो कि कमाल के थे, ठीक है। इसका मतलब है हमारे यहाँ साइंस बहुत पुराना था, बहुत पुराने से साइंस था। आयुर्वेद के, आयुर्वेद, वेद के बारे में भी, आयुर्वेद के बाद, बारे में भी बहुत सारा लिखा गया हेल्थ साइंस के ऊपर। और ज़ीरो का खोज के बारे में तो आपको पता ही है। चरक संहिता लिखा गया है सुश्रुत के द्वारा। और मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि किताबों में सिर्फ जेन्युइन स्टोरीज, फिलोसॉफिकल और साइकोलॉजिकल स्टोरीज नहीं है, बल्कि साइंस रिलेटेड भी है, medical science related, astronomy related, mathematics related. We as a civilization were already too developed to understand how the world functions more than any other civilization. That's why we are proud of our civilization, right? So this is what it is. Match the following: stupa, mound. Stupa is known as the mound. Shikhar, place where the image of the deity, नहीं, place where the image is settled is the Garbhagriha. ठीक है, अभी पढ़ा यार, कैसे भूल जाओगे। शिखर का मतलब है place in temples where shikhar is a tower. This is known to everyone, right? Mandap. Mandap is a place where people could assemble, and Pradakshin Path is the circular path around the stupa, as I have already shown. That's, that's what was a great astronomer, obviously the Aryabhatta. Stories about gods and goddesses are found in the Puranas, although Vedas also have stories of the. Okay, that is recognized as the author of the Sanskrit Ramayana. कौन थे? वेद व्यास। एक सेकेंड, वापस से पढ़ ले क्या यार, कहीं गलत तो नहीं है? गलत नहीं बताना है भाई। Okay, the Ramayana went to the exile like the Mahabharata. There is also Valmiki is Valmiki. कैसे भूल गया यार, वेद व्यास ने वो लिखा था, क्या बोलते हैं, महाभारत। वाल्मीकि ने लिखा है Valmiki Ramayana. Dash are two Tamil epics. Tamil epics का नाम याद करना इज वेरी डिफिकल्ट, तो कोशिश करना कि याद कर ही लो, पर ठीक है, no issues. The Manimekalai and the Silappatikaram, Manimekalai and Silappatikaram हो गया। डिस्कस करने के लिए तुम लोग डिस्कस कर लेना, कुछ भी पूछना हो तो I am always here my friend. Okay दोस्तों, tata, bye bye. Last chapter बाकी है, उसके बाद हम लोग चालू करेंगे नया क्लास। ओके।